Ahmedabad cyber crime branch को आतंकवाद विरोधी अभियान में बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। Maharashtra के भिवंडी में एक सफल ऑपरेशन के बाद कुख्यात अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। Cyber crime ब्रांच की टीम ने साइबर आतंकवाद मामले की जांच को आगे बढ़ाते हुए भिवंडी में छापा मारा और सिम बॉक्स के अलावा तकनीकी उपकरण भी बरामद किए हैं।
नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मार्च महीने में एक क्रिकेट मैच खेलने जा रहा था। उस समय भारत के प्रधानमंत्री श्री और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री श्री आने वाले थे इस मैच को देखने के लिए और यहाँ पर काफ़ी इसका पब्लिक भी जाने वाली थी देखने के लिए। तो उस समय एक प्री रिकॉर्डेड मैसेज काफ़ी यहाँ के नागरिकों के ऊपर आया था, जिसमें सिख फॉर जस्टिस जो एक बैन संस्था है उसका जो मुखिया है गुरपंत सिंह पन्नू, उसके द्वारा एक प्री रिकॉर्डेड मैसेज हर एक के नंबरों पे फ्लैश हुआ था, जिसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे ऑफेंस रजिस्टर किया और इन सब चीज़ का हम लोगों ने टेक्निकल सर्वेलेंस और थोड़ी बहुत ह्यूमन इंटेलिजेंस के बेस पे काम किया था, जिसमें हम लोगों ने मध्य प्रदेश के अंदर रेड करके और उत्तर प्रदेश में भी हम लोगों ने रेड करके कुल 16 सिम बॉक्स उस समय पकड़े थे और उस दरमियान हम लोगों ने 3 आरोपियों की धरपकड़ भी की थी। उसके बाद ये जो कॉल्स हैं वो तब भी बंद हुए नहीं थे और उसके बाद भी हमारा इन्वेस्टिगेशन जारी था। हमारे को एक हिंट मिली थी कि maharashtra के भिवंडी इलाके से भी इस तरीके का एक सेंटर चल रहा है जहां से VoIP call को नॉर्मल कॉल पे ट्रांसफ़र किया जाता है और इस प्रकार के कॉल हर एक लोगों पे आ रहे हैं। तो जिस बेस पे हमारी टेक्निकल टीम और ह्यूमन इंटेलिजेंस के बेस पे हम लोगों ने भिवंडी में रेड की और वहाँ से हम लोगों ने एक मकान से 4 सिम बॉक्स बरामद किए हैं। कुल 605 सिम कार्ड जो उसके अंदर लगे हुए थे एयरटेल और BSNL company के, वो हम लोगों ने कब्जे किए हैं। 3 राउटे जो हम लोगों ने कब्जे किए हैं। वहाँ से हम लोगों को 2 आरोपी मिले हैं, जिसका नाम है मशीद गुलशेर खान जो भिवंडी का रहवासी है। दूसरा आरोपी है मोहम्मद शाहिद आलम उमेर, वो भी भिवंडी का ही रहवासी है। इन लोगों ने इस मकान में ये पूरा सेटअप लगा के रखा था और इसकी देखभाल करना, इसका मेंटेनेंस करना, ये इन दोनों का काम था और ये पिछले 6 से 8 महीने से ये इस प्रकार की कार्रवाई कर रहे थे।